आज हम बात करेंगे वार्मर के बारे करें ये वार्मर का क्या काम है बच्चे को टेंपरेचर बच्चे का टेंपरेचर मेंडेर करने के लिए तो ये डिजाइन इस तरीके से किया है कि बच्चे का टेंपरेचर सेंस करके बच्चे को जितनी जरुरत है बस उतनी हीट प्रोव तो यह से चुनराट देता है तो यह अगर आपके तो इसके निलिए जिर लगा हुआ है यहां पर कॉल है जो जिस गरम होता है और गरम करें बच्चे के जो आजू आजू का वाता वरान है उसको गरम करता है यह पैनल में आप देखेंगे तो यहां पर कुछ नंबर्स डिस्प्ले हो गए हैं कुछ सिंबॉल्स है और यह क्रेडल है जिसमें बच्चे को रखते हैं इसमें अगर हम देखे तो सबसे इसके पीछे में पावर सप्ला रहता है जो प्लग रहता हो पीछे में रहता है जिससे उसको इलेक्ट की पावर मेंटा है इलेक्ट बीजडी की उपर यह चलता है तो यह सबसे पहले है अगर पैनल हम देखे तो यहां पर टेंपरेटर बिस्पले हो रहा है उसके बाद में यह दो मोड दिये हुए इसके जो हाथ दिखाया है यह मैनियल मोड है जिसके बेबी दिखाया है यह सर्वो मोड या फिर स्किन मोड बोलते है इसको यह स्किन कंप्रेचर बच्चे का सेंस करके उसे सबसे काम करता है यहांपे अबढ़ स्कोल्ख, अगर जो बच्चा अभी अभी फिप डिलेवर हुआ है, अगर आपको अबढ़ स्कोल्ट करना है तो इसके लिए वाच की हुई है. अगर आपको बच्चेका रिश्पिर्टीट दिन दिना है तो उसके लिए वया watch काम करती है ये दिगीरी तो इतने सिकंद में बच्चे ने सास लिया या फिर बच्चे का अगर आपको रिस्पिरिटरेट लेना है तो आप यह घड़ी का इस इस्तमाल करके उसका हार्ट रेट देख सकते हैं कि यहां पे अलाम का साइन दिया हुआ है और यहां म्यूट करने के लिए बटन दिया हुआ है तो अलाम किस परकार के हो सकते हैं अगर बच्चे का टेंपरेटर कम जदा हो गया तो यहां पे लाइट लग जाएगा अगर आपका हीटर काम नहीं कर रहा है यह काम नहीं कर रहा जैसे हम इसे शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैनियोल मोड पर गाता है अब यह मैनियोल मोड का क्या था जब यहां पर बच्चा नहीं है मैं वेट कर रहा हूँ कि जैसे बच्चा डियोर हो के मेरे पास आएगा तो उसको इसमें लेकर जोगी उसको क्या देना है वह तो उस ताइम पर यह वार्म और रॉन को यह मैनियोल मोड मतलब इसको आप कम ज्यादा कर सकते हैं और इस टेंप बच्चे का ओंपरेचर सेंस नहीं कर रहा है अगर बच्चा पहले से उसको फिवर है गचा है तो बच्चा बच्चा मझिया कि могу जाया हो नहीं हूँ करना है सब्सक्राइब दो अब इसका टेमरेशर आप सेट कर सकते हो जैसे कि यहां पर सट किया हुआ 36.5 इसको आप काम कर सकते हो बढ़ा सकते हो राइब तो यह हर यूनिट का यह टेमरेशर वो उसे साब से सेट करते हैं, हमारे उनिट में 36.5 हो सेट करते हैं, तो इस तरीके से आया हुआ है, तो यह प्रोब को हम बेबी के स्किन में स्टिक करते हैं, कहां पे स्टिक करते हैं? अब पर पर अब्डोमेंट पर रखते हैं, थाइस पर क्यों नहीं लगाना है? बहुत बार बच्चा अगर इसमें हैं, तो उसके एक्स्टिमिटी का टेंपरेचर कम रह सकता है, लेकिन अब्डोमेंट गरम रहे हैं, अगर आपने इसको थाय में लगा दिया और समझो, वो से ओडर बच्चे को सुपर्फिशर बटस भी रो सकता है, इसलिए इसको हमेशा, को टेंपरेचर देखना है इसलिए हम इसको अब्डोमेंट पे करना हूं, तो यहाँ से सबस्क्राइब जो टेंपरेचर रहेगा वह सेंज करते हुए यहां तक जाएगा यहां पर वह डिस्प्ले होगा और इसके मुताबिक यह कीटर काम करेगा अगर बच्चे का टेंपरेचर कम है तो यह यहां का हीटर मैग्जिमम पॉल हो जागा एक छोटा सा कमपूडर है जो क्या टेंपरेचर है उससाब से यह हीटर को रेगुलेट करता है अगर समझो बच्चा बहुत ज़ादा हीट हो गया तो यह टेंपरेचर अपने आप यह य यह बंद हो गया कि इसने टेंपरेचर के आप हीजा 42 है इसके कारण से हीटर बंद हो जैसे ही और कम हो जाएगा तो यह फीडबैक में जाने समय ताकि बच्चा ओवर हीट ना हो जैसा कि हमने देखा कि टेंपरेचर ज्रादा हुआ था इसलिए आदाम कुनसा बजा टेंप ढ़र हो जाए ठाटाते हुआ तो यह फीर थीर में जाने से कारण से अगर इसने प्रोब निकल जाए तो आलाम कुन सा बज़ेंगा तो आपको दरनी किस कारण से तो यह एक रेंज होती है समझोगर 36.5 है तो जब तक कि 37 नहीं होगा यह अलाम नहीं देगा ठीक है यह 36.9 नहीं हो जाता तब तक कि अलाम नहीं देगा तो यह 0.5 का गैप मेंटेन करता है यह अभी अलाम दे रहा है 27.7 पर क्योंकि हमने उसे म्यूट करके रखा इसलिए अलाम सुना ही नहीं देगा ठीक तब बहुत बार गलती क्या होती कि प्रोब लगाया होता है बेबी के अब्डोमेंट और किसी कारण से हो निकल के चला जाए तर बाहर तो इसमें क्या तक लिए इंवर्मेंट का टेंपर है 36.5 यह हीटा हमेशा फुल रहेगा बीबी का टेंपरेचर सेंस कर रहा है नहीं वह पूरा सेंस कर रहा है एक्मोस्पियर का और बीबी ओरीट हो जाएगा बहुत पार बहुत होने के भी चांसे होता है इसलिए इसे हमेशा है जब भी आप बच्चे को देख रहे हैं आप इसमें एक एक्जामिनेशन लैम भी इसको अगर आउन करके कोई प्रोसीजर करनी है कैनूला लगाना है तो यह इसकी जो इंटेंसिटी ए लाइट की बेबी टॉलरेट कर सके जो उसके गाइडलाइन से उसी सबसे बनाए गया है बहुत जादा शार्प लाइड आपको कभी नहीं मिलेगा तो वह गए इसके लिए इसके लिए इसके अलावा इसके कुछ स्टैंड है इसके अपर इंफुजन पॉंप लगा सकते हैं ठीक यह ट्रॉली के नीचे आपको इसरे डालने के लिए शीट में जाएगी इसके अंदर आप एक सरे प्लेट डाल के बच्चे का इसके लिए सकते ही बिना बच्चे को इलाएड है इसके अलावा कुछ यह आते हैं कुछ आइसे मशीन आते हैं जिस पर बच्चे का बजन भी कर सकते हैं ठीक है कोई क्वेश्चन से अभी कभी बच्चे को अगा फीडिन देनी के बाद में आपको प्रॉक्टर परखना है इसको ख्चे आपको नहीं आप उसको ख्चे पर कर सकते हैं शुरीदावी कर सकते हैं तो यह शुदावी शुदी के रहे हैं अधा हुआ